आप सभी का स्वागत है Ravizone farming leader में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम बात करेंगे मूंगफली की फसल के बारे में। और फसल में भी क्या होता है कि जो अब टाइम चल रहा है, जो अब मौसम चल रहा है, उसमें हमारी मूंगफली की जड़ गलन रोग का प्रकोप हो जाता है और उसकी जड़ गलने लगती है, उसमें फफूंदी लग जाती है। तो उसके जानेंगे क्या कारण है और उसका उपचार क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं।
भुला दे डर, भुला दे डर, कुछ अलग कर, कुछ अलग कर। किसान साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं।
तो साथियों, इस रोग की हम पहचान कैसे करें? मिट्टी की सतह से ऊपर तने में लाल भूरे रंग के निशान पड़ जाते हैं, पत्तियां पीली पड़ जाती हैं, शाखाएं सूख जाती हैं और जड़ काली पड़ जाती है, जिससे हमारा पौधा पूरी तरह गल जाता है और वो नष्ट हो जाता है। उसी कारण से हमारी पैदावार बहुत कम हो जाती है और हमें बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है। अब हम जानें कि इसका उपचार हम कैसे करें। तो साथियों, हमें फसल में फसल चक्र अपनाना चाहिए, खेत की गहरी जुताई करनी चाहिए। बार-बार जुताई करने से जो भी कीटाणु हैं उसमें वो सब खत्म हो जाएंगे और नष्ट हो जाएंगे। दूसरा क्या है, बीज को उपचारित करके ही हमें बोना चाहिए। खेत में ज़्यादा जल भराव ना हो, ज़्यादा जल भराव होगा तब भी हमारी जड़ें गलने लगती हैं और उन पर फफूंदी आ जाती है। साथियों, जान लेते हैं इसके रासायनिक नियंत्रण के बारे में। 500 ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% डब्ल्यूपी में 100 से 150 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ में पौधों की जड़ पर हम स्प्रे करेंगे तो इस रोग का नाश हो जाएगा, ये रोग खत्म हो जाएगा। तो साथियों, अब मैं बताता हूं आपको जैविक नियंत्रण। एक किलो ट्राइकोडर्मा विडी को 200 लीटर पानी में घोलकर एक एकड़ में पौधे की जड़ पर डालने से भी इस रोग का नियंत्रण हो जाता है, ये रोग खत्म हो जाता है। ये मेरी बताई हुई बातें अगर आपको अच्छी लगी हो, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone farming leader से।